तो इस साल की शुरुआत जहाँ बहुत अलग हुई, बोला जाए कि बहुत बढ़िया हुई, चाहे वो मेरी ज़िंदगी हो या चाहे freelancing हो। इस समय में जहाँ मैं पहले 2023 में मोबाइल के अंदर वीडियो एडिट करता था, वहाँ मेरे पास आज खुद का एक पीसी था और उसमें हर एक वो चीज़ थी जो चीज़ के मैं पहले सपना देखा करता था। और साथ ही में मैंने उस अपनी पूरी लाइफ के और पूरी freelancing के सबसे हाईएस्ट रेवेन्यू टच करा, जो कि था फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ। और उस समय मैंने कई सारे डिसीज़न लिए। मैंने ये डिसीज़न लिया कि अब मैं कॉलेज नहीं जाऊंगा और इसी चीज़ को फुल टाइम परस्यू करूंगा। और वहाँ मैंने बहुत सारे ऐसे ऐसे गोल सेट करे कि ये तो मेरे लिए अब कुछ भी नहीं है, जब मैंने पचास हज़ार को टच कर दिया तो अब ये सारे गोल तो मैं यूँ अचीव कर लूँगा। लेकिन आज लगभग दस महीने बीत चुके हैं, आज फर्स्ट अक्टूबर है और अगर आज मैं आपको अपना बैंक अकाउंट दिखाऊं तो उसमें सिर्फ और सिर्फ सात हज़ार रुपये पड़े हैं। ना ही मेरे पास क्लाइंट है, ना ही मुझे दिख रहा है अभी कि कोई क्लाइंट आएगा। और मेरी पूरी freelancing जर्नी में लगभग मैं दो से दो से तीन साल होने वाला है मुझे freelancing करते हुए, और आज से पहले आज तक ऐसा समय नहीं आया। एक बार पहले आया था जहाँ पर मैं ज़ीरो पे था, लेकिन पहली बार मैं दो महीने तक लगातार ज़ीरो पे था। और इस वक्त तो मेरे पास ना पुराने क्लाइंट हैं, ना आगे कोई ऐसा दिख रहा है कि कोई क्लाइंट आएगा। तो कहीं मैंने डिसीजन गलत तो नहीं लिया। लेकिन मैं ये वीडियो इसलिए नहीं बना रहा हूँ कि मैं आपको बताने के लिए कि मैं इसे क्विट करने वाला हूँ या मैं freelancing को छोड़ने वाला हूँ। देखिए, ऐसा तो नहीं होने वाला है। लेकिन मैं ये वीडियो इसलिए बता रहा हूँ कि ताकि आपको भी पता चले कि चाहे आप कुछ भी स्टार्ट करें, आप चाहे किसी भी पोजीशन पे हो, ऐसे समय आपके पास भी आएगा जहाँ पर आप कुछ भी कर रहे होंगे उसका रिजल्ट आपको उस समय नहीं दिख रहा होगा, आपको कोई आउटपुट देखने के लिए नहीं मिलेगा और आप बिल्कुल ज़ीरो पे आ चुके होंगे जिस तरीके से अभी मैं आ चुका हूँ। अब मुझे नहीं पता कि आगे सही ये चीज़ें सही होंगी कि नहीं होंगी, लेकिन मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि आपको बता सकूँ कि ये फेज़ भी आता है जहाँ पर आप चाहे freelancing स्टार्ट करें, चाहे कुछ भी स्टार्ट करें जिसमें आपका कंट्रोल नहीं होता है, वो सारी चीज़ों में आपको ये फेज़ भी देखने के लिए मिलेगा। लेकिन खुशी की बात यह है कि हमारे पास अभी भी नब्बे दिन बचे हैं इस साल को ख़त्म होने के लिए। हम कोशिश करेंगे कि इन नब्बे दिन के अंदर हम अपने चैलेंज को कंप्लीट करें। तो ये वीडियो मैं उसी चीज़ के ऊपर बना रहा हूँ जिसके अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि आखिर नेक्स्ट नाइन्टी डेज़ के अंदर आप जब ये वीडियो देख रहे हैं शायद से ये साल खत्म भी हो चुका होगा, ये साल चल भी रहा होगा। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूँगा जब भी आप इस वीडियो को देखें, जब जागो तब सवेरा। जब आप इस वीडियो को देख रहे हैं मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप उसी समय से स्टार्ट कर लीजिए। नाइन्टी डेज है इस साल को खत्म होने के लिए, तो साल को खत्म होने से पहले हम कोशिश करेंगे कि हम अपने चैलेंज को कंप्लीट कर पाएँ जो हमने इस साल को स्टार्ट करने से पहले रखा। वैसे बहुत मुश्किल होने वाला है, लेकिन क्या क्या स्टेप को मैं लेने वाला हूँ वो सारे स्टेप मैं आपके साथ शेयर करूँगा और इस तरीके से शेयर करूँगा कि अगर आपका भी कोई गोल है आप कैसे उसे अचीव कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। लेकिन आखिर मैं आपको बताने वाला कौन होता हूँ, क्योंकि इन दो सालों के अंदर मैंने बहुत सारे चैलेंज लिए। कुछ चैलेंज ऐसे थे जो कि मैंने कंप्लीट करे, कुछ चैलेंज ऐसे थे जिन चैलेंज को मैं कंप्लीट नहीं कर पाया। मैं आपके साथ वो चीज़ें शेयर करूँगा जो चीज़ मुझे लगता है कि ये चीज़ें आपको करनी चाहिए। गोल को पूरा करते समय, गोल को सेट करते समय ये ये गलती मैंने करी और वो गलती आप ना करें, तो ये सारी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। तो बहुत सारी चीज़ें ट्राई करने के बाद मुझे एक ऐसे ऑथर मिले जिनका जो फार्मूला था वो मेरे लिए बिल्कुल परफेक्टली काम करा। इन ऑथर का नाम आपको यहाँ पर दिख जाएगा। इन्होंने बहुत सारे लोगों के साथ बात करी जिन्होंने अपने गोल को अचीव करा, जिन्होंने अपने गोल को अचीव नहीं करा। उस हिसाब से इन्होंने एक फार्मूला बनाया कि अगर आप उस फार्मूले के हिसाब से चलेंगे तो आप अपने गोल को कंप्लीट कर पाएंगे। और सच बताऊं, मैं ये फार्मूले को खुद यूज़ कर चुका हूँ तो वो सारा एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तो ये फॉर्मूला मेरे लिए काम करा है तो ये फॉर्मूला मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। इस फॉर्मूले का नाम है hard, H A R D. तो H stand for heartfelt, A for animated and R for required and D for difficulty. तो इसमें जो एच का मतलब है जो कि है हार्टफेल्ट, इसका मतलब है कि आपको सबसे पहले एक गोल सेट करना पड़ेगा। आप कोई भी चीज़ करने से पहले आपको एक गोल होना चाहिए आपके पास, और वो गोल को सेट करने से पहले आपको इस चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा कि जो आपका गोल है वो लॉजिकली से ज़्यादा इमोशनली होना चाहिए। आखिर ऐसा क्यों आपको लगेगा कि ये क्या बकवास है, लॉजिकली गोल होना चाहिए हमारा, तो इमोशनली गोल कौन रखता है। लेकिन इन्होंने एक्सपेरिमेंट करा जहाँ पर इन्होंने देखा कि जिनके लॉजिकल गोल थे और उनसे पूछा गया कि क्या आपको लगता है कि आप इस गोल को अचीव कर पाएंगे, तो उसमें से सिर्फ तीस परसेंट लोगों ने बोला कि हाँ हम इस गोल को अचीव कर पाएंगे। क्योंकि जब आप किसी चीज़ को लॉजिकली डिफाइन करते हैं तो आपके अंदर उस गोल को कंप्लीट करने का जो डिज़ायर होता है वो बहुत कम होता है। मैं आपको एक सिंपल सा एग्जाम्पल देता हूँ। अगर मैं आपको अभी बोलूँ कि आपको हज़ार रुपये कमाने हैं आज ही आज, कैसे भी करके, मुझे नहीं लगता कि आप घर से बाहर भी निकलेंगे। लेकिन अगर उसी जगह मैं आपको बोल दूं कि आपको हज़ार रुपये कमाने हैं और आपके घर में आज खाना नहीं है, तो क्या फिर आप हज़ार रुपये कमा पाएंगे? मुझे लगता है कि आप करेंगे। तो यही है, जब जब आप किसी गोल को लॉजिकल रीज़न देते हैं तो उस चीज़ के अंदर करने का जो डिज़ायर होता है वो बहुत कम होता है। लेकिन जब जब आप किसी चीज़ को इमोशनली उसमें अटैच, इमोशन अटैच कर देते हैं, उस तो उसका डिज़ायर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। सबसे पहले आप जब कभी भी अपना गोल फिक्स करें, जो हमारा नाइन्टी डेज़ का गोल होने वाला है, उसमें एक इमोशन ऐड करें ताकि जो आपका डिज़ायर है वो उसमें बढ़ जाए। हम हमेशा गोल रख तो लेते हैं लेकिन हम उसके ऊपर काम नहीं करते हैं। उसका ना काम करने का रीज़न ये होता है कि हमें उसको करने का मन ही नहीं करता है, और मन इसलिए नहीं करता है क्योंकि हमारे अंदर उसको करने की चाहत ही, मतलब आपको उसकी ज़रूरत ही नहीं है। तो उसकी ज़रूरत इकट्ठा करने के लिए आपको उसे इमोशनली रीज़न देना पड़ेगा। आपको ये चीज़ ध्यान रखनी पड़ेगी कि हम ह्यूमंस आर इमोशनल क्रीचर, हम इमोशनली एक्ट करते हैं ना कि लॉजिकली। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो आपने कोई भी एक ऐसा गोल रख देना है जो गोल आप इमोशनली आपसे कनेक्ट होता है। देखिए जो आपका गोल है, अगर आपका गोल मनी है तो वो आपका बाई प्रोडक्ट है, क्योंकि वो आपकी सर्विस का एक्शन से निकलेगा। लेट सपोज आप freelancing करते हैं तो आपके पास जितना क्लाइंट होंगे उतना ज़्यादा आपको मनी मिलेगा, यानी वो आपके क्लाइंट का बाय प्रोडक्ट मनी है। तो जितना हो सके आपका जो गोल है वो गोल सिर्फ आपके डायरेक्शन देने में आपको काम करेगा, आपको मोटिवेट करने में काम करेगा, आपके अंदर डिज़ायर पैदा करने में काम करेगा। तो जितना हो सके उतना ज़्यादा आप गोल रखें जो कि आपके हाथ में हो, वो एक्शन अगर आपका गोल है तो बहुत बढ़िया। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि आपको आपका जो लक्ष्य है, जैसे मुझे मनी से मोटिवेशन मिलता है तो मैं मनी को अपना गोल रख लेता हूँ, भले ही वो मेरे हाथ में नहीं है, लेकिन कम से कम मुझे एक डायरेक्शन के लिए मैं उसका यूज़ करता हूँ। लेकिन आगे ये धीरे धीरे करके आपको पता चल जाएगा कि आखिर कैसे करके हम मनी से शिफ्ट होकर अपने एक्शन पे आते हैं, अपने एक्शन को गोल में कैसे लेते हैं, वो आपको अभी इस वीडियो के आगे पता चल जाएगा। तो इस तरीके से आपने एच, जो फॉर्मूले में एच था हार्टफेल्ट, आपने अपना एक गोल सेट कर दिया है जो कि आपको 90 डेज़ के अंदर कंप्लीट करना है। अब बारी आ जाती है ए, ए फॉर एनिमेटेड। अगर आसान भाषा में बोला जाए तो अपने गोल को विजुअलाइज करना, जितना हो सके आपको उस गोल को विजुअलाइज करना है। ये सुनने में एक बहुत अजीब सा लगेगा, सीक्रेट बुक की बातें कर रहा हूँ मैं यहाँ पर। मैं आपको पहले बताता हूँ, ये सारी चीज़ें वो चीज़ें जो मैंने खुद इम्प्लीफाई करी और वो मैं आपके सामने बोल रहा हूँ। जब मैं मोबाइल के अंदर वीडियो एडिट करता था उस समय मैंने एक लाख का टारगेट रखा था, उसको विजुअलाइज करने के लिए मैंने ये चेक साइन करा था। आप देख सकते हैं इस चेक में तारीख भी लिखी है दिसंबर की और दो हज़ार तेईस। तो ये गोल मैंने अचीव भी करा था। तो मैं ये यहाँ पर जो भी चीज़ आपको बता रहा हूँ वो चीज़ मैंने खुद इम्प्लीफाई करी है। जितना हो सके आप उस चीज़ को विजुअलाइज कीजिए, उतना ज़्यादा उसको फील करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि इससे क्या होगा, आपका डिज़ायर स्ट्रांग होगा। जितना ज़्यादा आप उस चीज़ को फील करने की कोशिश करेंगे, जितना ज़्यादा आप उसको महसूस करेंगे, उतना ज़्यादा आपका डिज़ायर बढ़ता जाएगा, उतना ज़्यादा आपके अंदर से फीलिंग आएगी कि अब तो ये मुझे ये चाहिए। ए फॉर एनिमेशन यानी विजुअलाइज करना अपने गोल को कि जब वो पूरा होगा तो कैसा होगा और जब वो आपके हाथ में होगा तो कैसा होगा। तो ये आपके अंदर डिज़ायर पैदा करेगा। कई सारे लोगों को ये बकवास लग रही होगी, क्योंकि आज से पहले मुझे भी ये चीज़ बकवास लगती थी कि ये चीज़ें काम नहीं करती है। अब देखिए, ये आपके हाथ में है तो इसका मतलब आपको मिलेगा नहीं। इसका मतलब है कि जब ये आपके पास होगा तो ये बार बार आपको याद दिलाएगा कि आपको ये चीज़ अचीव करनी है। ये कोई ऐसा नहीं कि ये स्पिरिचुअली कि ये ऑटोमेटिकली आपके पास आ जाएगा। ये आपको हमेशा याद दिलाएगा कि ये चीज़ आपको चाहिए, ये आपका टारगेट है, इसको आपको अचीव करना है। तो जब जब आपको ये याद आएगा तब तब आप वापस से स्टार्ट हो जाएँगे। जैसे लोग बोलते हैं ना कि जब कभी भी आप अपने गोल को क्विट कर रहे हो तो उस समय सोचिए कि आखिर आपने स्टार्ट क्यों करा था। आर पे आ जाते हैं जो कि है रिक्वायर्ड। अब ये चीज़ बहुत कम लोग इस चीज़ पे ध्यान देते हैं, यानी आपको क्या क्या चीज़ करने के लिए क्या क्या चीज़ छोड़नी पड़ेगी। क्योंकि सच बोलूँ तो फिफ्टी परसेंट आप अपने गोल के करीब वैसे ही पहुँच जाते हैं जैसे ही आपको ये पता चल जाता है कि आखिर आपको किन चीज़ों को नहीं करना है, बजाय कि आप ये चीज़ जाने कि आखिर क्या चीज़ करनी चाहिए। सच बताऊँ तो अगर आपको किसी भी गोल को अचीव करना है तो आपको सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। यहाँ पर कोई बैलेंसिंग नहीं चलेगी। कई सारे लोग ये बोलते हैं कि हम बैलेंस करते हैं, हम लाइफ को बैलेंस करके चल सकते हैं। देखिए, अगर आपको कोई चीज़ अचीव करनी है तो कुछ ना कुछ उसमें सेक्रीफाइस जाएगा, तो आपको सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। आपको बाहर घूमना सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, आपको मोबाइल का यूज़ करना सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। जब आपको ये पता चल जाता है कि आखिर आपको सेक्रीफाइस क्या करना है तो आप फिफ्टी परसेंट अपने गोल के खुद ब खुद करीब पहुँच जाते हैं। तो आर फॉर रिक्वायर्ड यानी आप किन चीज़ों की ज़रूरत है और किन किन चीज़ों की ज़रूरत नहीं है उस गोल को अचीव करने के लिए, वो आपको इस स्टेप के अंदर पता लगाना है। तो मुझे भी पता चल चुका है कि नाइन्टी डेज़ के अंदर मैं फुल फोकस रखूँगा, फुल फोकस जो भी हमारा चैलेंज रहेगा हम पूरा का पूरा फोकस देंगे। तो ये तो बात होगी सेक्रीफाइस की। अब बारी आ जाती है कि आपकी, आपको उस गोल को अचीव करने के लिए किन किन रिक्वायरमेंट की ज़रूरत होगी। अब ये पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट आ जाता है जहाँ पर आपको मदद होगा कि आखिर कैसे करके आप उस गोल को अचीव कर पाएंगे। अब हम क्या करेंगे, हमने 90 डेज़ का गोल रखा। कईयों का गोल ऐसा होगा जो कि बाई प्रोडक्ट होगा, यानी वो कोई एक्शन नहीं है, वो बाई प्रोडक्ट है। तो लेकिन अब हमारा जो गोल यहाँ पर चेंजेस हो जाएंगे, हमारे 90 डेज़ का गोल कुछ और है, हमारा 30 डेज़ का गोल कुछ और होगा और हमारा वन वीक का गोल कुछ और होगा। अब उस गोल को अचीव करने के लिए अब हम टारगेट सेट करेंगे बिल्कुल माइक्रो लेवल पे कि आखिर किस तरीके से करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। इस चीज़ को मैंने खुद फॉलो करा और मैंने इसको अपने एक चार्ट में बनाया कि लेट सपोज हमने टारगेट रखा है कि हम one lakh rupees per month कमाएंगे, तो ये बाई प्रोडक्ट हो गया। जो चीज़ हम करेंगे, जो एक्शन हम लेंगे, ये उसका बाई प्रोडक्ट है। तो ये हमारा गोल हो गया जो कि हमें इसे अचीव करना है नाइन्टी डेज़ के अंदर। अब उसके लिए हमें क्या चाहिए, हमें उसके लिए क्लाइंट चाहिए, हमें उसके लिए क्लाइंट चाहिए और कितने क्लाइंट चाहिए वो हम यहाँ पर लिख देंगे। हमें लगभग पाँच क्लाइंट के करीब चाहिए और उस पाँच क्लाइंट को पहुँचने के लिए हमारे पास कितने सारे तरीके हैं वो मैं यहाँ पर लिख दूंगा और उन सारे तरीके के लिए हमें क्या क्या एक्शन लेना पड़ेगा वो मैं यहाँ पर लिख दूंगा। अब बारी आ जाती है कि उन सारे एक्शन को माइक्रो एक्शन में कन्वर्ट करेंगे ताकि हम उसको तीस दिन की जगह हम उसे जो हमें आज करना है वो हमें पता लग जाएगा। तो यहाँ पर मैंने चार्ट के अंदर उन सारे एक्शन को इस लेवल तक तोड़ दिया है कि मैं उन्हें यहाँ तक पहुँचा चुका हूँ कि आज मुझे जो करना है और जो मुझे कल करना है वो सारे एक्शन मुझे पता चल चुके हैं। यानी अब हमारा जो गोल 90 डेज़ का था, अब उस गोल को हमने इतना छोटा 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 कर दिया है कि अब हमें पता चल चुका है कि अब कल क्या एक्शन हमें लेना है।
ये चीज़ आप जब जब एम्पलीफाई करेंगे तो तब आप बिल्कुल चेंज कर देंगे अपने आप को। अगर आप उस तरीके से चलेंगे तो आप कभी उसे कंप्लीट नहीं कर पाएंगे, लेकिन अगर आप उसे इतना ज़्यादा माइक्रो लेवल पे तोड़ देंगे कि आखिर आपको कल क्या करना है और आज क्या करना है ये तक पता हो जाए, तो आप उस गोल को बहुत ईजीली अचीव कर देंगे। ये चीज़ मैंने खुद इम्प्लीफाई करी, तो इस हिसाब से मैंने एक चार्ट बनाया है, जिस चार्ट के अंदर थर्टी डेज़ का चार्ट है। जो भी आपका टारगेट रहेगा उस टारगेट को लिखना है। मंथ का टारगेट रखना है, ये नहीं इसमें आपका नाइन्टी डेज़ वाला टारगेट नहीं रहेगा, इसमें आपका मंथ वाला टारगेट रहेगा जिसको आपको अचीव करना है। लेट सपोज हमारा टारगेट अब ये है कि अगर हमें पाँच क्लाइंट को करना है तो हमें आउटरीच बढ़ाना पड़ेगा। हमारा टारगेट ये रहेगा कि हमें इस मंथ के अंदर लगभग सौ लोगों को पर्सनलाइज आउटरीच करना है। उस हिसाब से जो चीज़ हमें आज करनी है उस सौ लोगों को आउटरीच करने के लिए वो आज के हमारे टू do list में आ जाएगा। और वो टू do list जैसे ही कंप्लीट होगा वहाँ पर आप टिक लगा देंगे। और ध्यान रखें कि कई बार ऐसा होगा कि हम ह्यूमन हैं, हमारे कोई दिन छूट जाएगा, लेकिन हमेशा ध्यान रखें कि आपके सिर्फ दो दिन छूटने चाहिए। एक दिन आप बीमार पड़ सकते हैं और दूसरे दिन आप भूल सकते हैं, लेकिन लेकिन कभी भी दो दिन से ज़्यादा का गैप ना हो, क्योंकि एक बार अगर आपने दो दिन से गैप, चाहे आप उसको थोड़ा करें, चाहे आप उसको ट्वेंटी फाइव परसेंट करें, चाहे आप फिफ्टी परसेंट करें, लेकिन उसको करें, क्योंकि अगर आपने दो दिन से ज़्यादा गैप दे दिया तो गैप बढ़ता जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। तो इस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखें। ये मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहाँ पर आप इसको प्रिंट आउट करा दें और अपने पास रखें और वहाँ पर आप इसका इस पर टिक लगाते रहें, क्योंकि आपको भी पता रहेगा कि आप जब जब आपको ये चीज़ दिखेगी तो आपको सेंस ऑफ प्रोग्रेस होगा। हमारे माइंड में ये चीज़ पता लगेगी कि हम इस चीज़ को कंप्लीट करते जा रहे हैं। आपके सामने वो चीज़ जब करते हुए दिखेगी तो आपको एक प्रोग्रेस वाली फीलिंग होगी, जो कि आपको गोल की तरफ मोटिवेट रखने में बहुत मदद करेगा। तो R for requirement and sacrificing हमें पता चल चुका है कि आखिर हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। मैंने यहाँ पर अपने एक नाइन्टी डेज गोल को वन डे टास्क में कन्वर्ट कर दिया है कि आखिर आज और कल मुझे क्या करना है। मुझे इस तरीके से पूरा तीस तारीख तक का गोल पता है। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपने ये चीज़ कर ली, जो कि मुझे पता है बहुत कम लोग करेंगे, लेकिन जहाँ पर आपने ये चीज़ कर ली वहाँ पर आपको इतनी ज़्यादा क्लैरिटी मिल जाएगी कि आपको सब पता चल जाएगा कि आखिर करना क्या है। तो आर फॉर रिक्वायरमेंट, हमारे रिक्वायरमेंट भी तैयार हो चुकी है, हमें पता चल चुका है कि हमें किन किन चीज़ों को सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। तो अब पहुंच चुके हैं हम इस पूरे फॉर्मूले के सबसे आखिरी हिस्से पे, जो कि इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अगर आपने स्टार्टिंग की सारी चीज़ें फॉलो भी कर दी, लेकिन ये जो पड़ाव है इसको फॉलो नहीं करा, चाहे कितना भी अच्छी तरीके से उन चीज़ों को फॉलो कर दें, आपका गोल पूरा नहीं होने वाला। आखिरी ये कौन सा हिस्सा है? ये है D. D stand for difficulty. क्योंकि आप जब गोल सेट करेंगे, आपका जो गोल होगा वो या तो हार्ड होगा या तो ईजी होगा। अगर आपने गोल बहुत ज़्यादा हार्ड कर दिया तो आपके अंदर एक फीलिंग जनरेट होगी जिसके अंदर आपको ये महसूस होगा कि इसे पूरा करना तो एकदम नामुमकिन है। जैसे स्टार्टिंग में जब मैंने इस साल का शुरुआत हुई थी तो उस समय मैंने इतना बड़ा गोल रख दिया था जो कि मेरे लिए इमेजिन करना भी मुश्किल था। वहाँ पर आपके फेलियर के चांसेस बढ़ जाएंगे और नॉर्मल से ह्यूमन साइकोलॉजी है कि जहाँ पर आपके फेलियर के चांसेस ज़्यादा होते हैं वहाँ पर ह्यूमन कभी भी कदम नहीं रखता है, वहाँ पर कभी भी इंसान कदम नहीं रखता है। और अगर आपने बहुत ज़्यादा ईजी रख लिया, आपके अंदर सेल्फ ऑफ प्रोग्रेस होगी नहीं, आपको लगेगा ये बहुत ज़्यादा ईजी है तो इसको कभी भी करा जा सकता है। तो आखिर करें क्या, ईजी रखें या हार्ड रखें? मैंने ये चीज़ फिगर आउट करी। सपोज आपने ज़िंदगी में कभी एक डॉलर भी नहीं कमाया और आपने बोला कि मैं एक करोड़ कमाऊंगा, तो आप उसे पूरा नहीं कर सकते। तो गोल आपको ऐसा नहीं रखना है। मैंने जो चीज़ फिगर आउट करी है, आपको जो भी आपका गोल रखना है वो इस तरीके से रखना है कि जिस भी पोजीशन तक आप टच कर चुके हैं उस गोल को, जिस भी पोजीशन तक आप पहुँच चुके हैं लेट सपोज़ मुझे एक लाख का टारगेट जो मैंने रखा है, वो इस हिसाब से रखा है कि मैं फिफ्टी के को टच कर चुका हूँ। मेरे लिए एक लाख तक पहुँचना बहुत अचीवेबल है। मेरे को विश्वास है कि हाँ मैं कर सकता हूँ एक लाख, क्योंकि मैं फिफ्टी के को टच कर चुका हूँ। यानी जो भी गोल आप रखने वाले हैं, कोशिश करें कि जो भी आपकी पॉसिबिलिटी है, आपकी जो भी पॉसिबिलिटी है उसका 25 परसेंट एक्स्ट्रा या 50 परसेंट एक्स्ट्रा रखें। 50 परसेंट से ज़्यादा ना जाए। आपने टारगेट लिया कि मैं, आपकी पहली कैपेबिलिटी थी टेन पुशअप्स की तो आप टारगेट रखें कि मैं इसको पंद्रह तक लेके जाऊँगा। तो एक तरीके से एग्जांपल दे रहा हूँ कि आपको हमेशा 25 या 50 परसेंट अबव का गोल रखना है। आपकी कैपेबिलिटी है उससे ट्वेंटी टू फिफ्टी तक आपको उसका हाईएस्ट गोल रखना है। इससे क्या होगा कि जब आप कोई गोल सेट करेंगे, आपको बिलीफ सिस्टम भी आपके अंदर आएगा, क्योंकि मैंने ये चीज़ खुद फिगर आउट करी है। पूरी जो जर्नी है उसमें आखिर क्या चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट होता है, वो होता है विश्वास। अगर आपको बिलीव है तो मैं गारंटी दे रहा हूँ आपको मिलेगा। लेकिन कई सारे लोग इमेजिनेशन को बिलीव मानते हैं। बिलीफ यानी कि विश्वास कि आपको श्योरिटी है, आप इसके कैपेबल हैं। ये जैसी आपके अंदर ये माइंड में ट्रिगर हो जाएगा किसी भी गोल को सेट करते ही कि हाँ ये मेरे लिए पॉसिबल है, मैं इसे अचीव कर सकता हूँ। इसका मतलब ये नहीं कि आपको बिल्कुल ही बड़ा नहीं सोचना है, लेकिन यहाँ पर प्रैक्टिकल होकर चलना है कि आपका जो गोल होना चाहिए वो आपको बिलीवेबल लगना चाहिए। और धीरे धीरे करके जैसे जैसे करके आप एक लाख तक पहुँचेंगे, फिर उसके बाद आप उसके आगे का टच कर सकते हैं, उसके आगे का बढ़ा बढ़ा के आप उसे चल सकते हैं। लेकिन हमेशा ध्यान रखें, अभी हमारा जो भी 90 डेज़ का गोल होने वाला है वो बिलीवेबल होने वाला है। हमारा 90 डेज़ का गोल है वन लाख रुपीज़ पर मंथ, जो कि मुझे बिलीवेबल है कि ईजिली टच हो सकता है, क्योंकि मैं फिफ्टी के तक टच कर चुका हूँ। भले ही अभी मेरे पास कोई भी क्लाइंट नहीं है, ना ही आगे कोई क्लाइंट दिख रहा है, लेकिन मुझे पता है कि आखिर मुझे क्या एक्शन लेना है। वो सारे एक्शन मैंने नोट डाउन कर लिए हैं और मुझे ये पता है कि मुझे कल क्या करना है, मुझे ये पता है कि मुझे आज क्या करना है, तो मुझे इसमें कोई वो दिक्कत नहीं है। अब वक्त के साथ आपका रोड मैप चेंज होता रहेगा, क्योंकि वक्त के साथ आपको पता चलेगा कि हाँ मैंने अब क्लाइंट को आउटरीच तो कर दिया, फ्री का वर्क उन्हें देना ज़रूरी है, तो वहाँ पर मेरी टास्क के अंदर फ्री वर्क भी ऐड हो जाएगा। तो इस तरीके से धीरे धीरे करके आप तीस तीस दिन का अपने गोल रखिए एंड उसको कंप्लीट करते जाइए, उसके बाद नेक्स्ट तीस दिन का रखिए, ऐसी करके आप अपने नाइन्टी डेज़ का गोल रखिए और इस तरीके से आप उसे कंप्लीट कर पाएंगे। तो ये पूरा का पूरा फार्मूला है, जो फार्मूला मैंने अपने पूरे दो साल की जर्नी में यूज़ करा और जिस जिसकी वजह से मुझे रिजल्ट दिखा। मैंने यूज़ बहुत सारी टेक्निक करी है, लेकिन ये जो टेक्निक है ये सबसे ज़्यादा बेनिफिट मेरे लिए रही है। तो इस टेक्निक को आप भी यूज़ करें, डेफिनेटली आपके लिए रिजल्ट लेके आएगा। और ये जो चार्ट है जिसके अंदर आप सेल्फ ऑफ प्रोग्रेस यानी हर दिन का टिक लगा सकते हैं, वो चार्ट भी मैं आपको दे दूंगा नीचे, आप उसको डाउनलोड कीजिए, प्रिंट आउट निकालिए और अपने सामने रखिए। तो अब इस वीडियो का अंतिम पड़ाव आ चुका है। बस मैं आपको एक ही चीज़ बोलूँगा यहाँ पर, ज़िंदगी जो आपकी लाइफ है वो एक कहानी की तरह है और उस कहानी के किरदार आप हैं और पेन आप ही के हाथ में है। और कई बार ऐसा होता है कि हमें इस चीज़ का डर होता है जब कभी भी हम लिख रहे होते हैं कि कहीं गलतियाँ ना हो जाए। मैं आपको ये चीज़ बोलना चाहूँगा कि गलती हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि आपके पास अभी चालीस पन्ने और हैं। लेकिन साथ में ये भी बोलूँगा कि उस गलती को कभी दोबारा मत दोहराना, क्योंकि आपके पास सिर्फ चालीस पन्ने और हैं। तो अंत में यही बोलूँगा, कहानी इस तरीके से लिखिए कि सामने वाले को सुनाने में मज़ा आए।